एक बार डीटेल में बगाना चाहती हूँ मैं एशिया की पहली लड़की हूँ जिसने आठ साल की उमर में दसवी की परिक्षा पास की दस साल की उमर में बार वी किया तेरा साल की उमर में ग्राजुएशन करके मैं कि यंगेस जर्नलिजम ग्राजुएट बनी और 15 साल की उम्र में पीजी किया जब मैं 16 ही असकी थी तब मैंने पीएश्टी में दाखिला लिया और टेबल टनिस में नाशनल चैंपियन रही साउथ इस्ट चैंपियन भी हूँ और मुझे वर्ल्ड में 6th position में मिला है और मैं द और मैं एक पियानो प्लेयर और सिंगर भी हूँ जैसे कि आप सब को पता है कि मैं हाइद्रबाद से हूँ तो हाइद्रबाद की जो बिरियानी होती है वो सिर्फ 25 मिरिट में बना सकती हूँ तो मैं कहना चाहती हूँ कि खुशी उन्हें नहीं मिलती जो अपने शर्टों पर जीते है खुशी उन्हें मिलती है जो दूसरों के खुशी के लिए अपने जिन्दगी के माइने बदल देते हैं और आज हम सब बहुत खुश नसीब है कि सब खुश्णमा हस्ती हमारे पीछ है तो मैं उन्हें सलाम करती हूँ नेक लोगों की सोबत में हमेशा भलाई ही मिलती है जब हवा फूनों से गुजरती है तो वो भी खुश्बुदार हो जाती है तो ऐसे ही नेक लोगों में से हमारे इतेशाम सर जिनोंने इखरा बिसमे रभी का जो खुरान की पहली आयात है जो हमें तालीम के बारे में बताती है उसकी तामिर की है जिसके वज़ा से आज यहां के स्टूडेंट्स पत्रिकारता और अलग-अलग शेत्रों में अपना लोह मनवाया है तो एक बच जोरदार तालिया होनी चाहिए मैनेजमेंट के लिए मुझे तालियों की आवाज सुना ही नहीं देरी जोर से तो इल्म के वज़े से दोस्तों में इजाफ़ा होता है और यहां पे जितने भी लड़कियां है उनसे मैं यह कहना चाहती हूँ कि आईश्वर या राय बनना है तो एक बुलन नसीब चाहिए पर मदर तेरिसा बनना है तो एक नेक दिल चाहिए और यहां पर बैटे हुए सभी लड़कियों में वो खूबी है मैं यह मानती हूँ क्यों और सिर्फ नेक दिली को निखारना चाहिए और ज्यादा सजने सवरने के बाद में भी मीटी में मिलना है अगर आप रू को सवार होगे तो उसे रब के पास जाना है तो सवार नहीं है तो रू को सवार हो जिस्म वो नहीं और यह सिर्फ और सिर्फ तालिम के दोरह ही किया जा सकता है ऐसा मैं मानती हूँ और आपकी वालिदेन जो एक गुद्रत का नयाब तौफा है जो हर वक्त आपको दुआएं देती रहती है चाहे वो अपने पास हो या ना हो जैसे जील नदी सूखने पर भी अपनी नमी रखती है वैसे ही अपनी मा हमेशा अपने बच्चों को दुआओं में रखती है तो इसलिए मैं कहती हूँ कि मा तो जन्नत का फूल है प्यार करना उसका उसूल है दुनिया की मुहपत फिजूल है मा की हर दुआ कबूल है मा को नारास करना इनसान तेरी भूल है मा के कदमों की मिट्टी जन्नत की धूल है और मैं कहना चाहती हूँ कि अपनी जबान की तेजी उस पर मत चलाओ जिसने तुम्हें बोलना सिखाया जैसे कि मैंने अपना जो स्कूलिंग है वो पुराने शहर के चंदरानगुटा का जो सेंधिल स्कूल है वहां से किया तो वहां के जो हमारे जो चेयरमेन थे आजम सर और सादिक सर उन्होंने नमाज की फिक्र अपने पर फर्स कर ली और दुनिया के फिक्र से आजाड हो गए और आज कामिया भी उनकी कदम चूम रही है और मैंने उन्हें गर्मियों में प्रोजों में देखा और एक प्रोफेश向ल एड़ूकेशनिस्ट की तरह भी देखा और सर्दियों में वजू करते देखा जो आज इनके मश्यूर और मारूफ होने की एक वजा है तो आप भी अगर उनके नक्षिक अदम पर चलोगे तो जरूर कामियाब हो जाओगे क्योंकि अक्सर मैं हमेशा पताती हूँ कि फजर, जोहर, असर, मगरीब और इंशा पांच वक्त के नमाज है अगर आप फजर सोने में, जोहर, नौकरी में, असर, चाई में, मगरीब रास्ते में और इंशा टीवी पर खाटते हैं तो आपको समझना होगा कि आपकी जिन्दगी भी कटने वाली है क्योंकि जो इंसान नमाज के सज्दों में ज्यादा जुकते हैं उसे जिन्दगी में किसी के सामने छुपना नहीं पड़ता